नमस्ते बच्चों, इस बंदर की तरफ़ से भी नमस्ते। आज ये बंदर क्यों आए आपको नमस्ते करने? वो इसलिए कि मैं आज आपको क्रिएटिव राइटिंग सिखाने जा रही हूँ। पहले छोटी क्लासेस में आप क्या करते थे? घर से कोई टॉय लाते थे और उसके बारे में कुछ वाक्य बोलते थे। कैसे? जैसे, ये मेरा बंदर है, इसका नाम भीखू है, इसकी दो आँखें हैं, दो कान हैं और चार पैर हैं। ये अपने सामने वाले दोनों पैरों को हाथों की तरह इस्तेमाल करता है। इसकी एक लंबी पूंछ है, ये केले खाता है, फल तोड़ तोड़ के फेंकता है, शरारतें करता है। आपने एक चीज़ पे ध्यान दिया? मैंने सभी वाक्यों में है शब्द का प्रयोग किया। है मीन्स प्रेजेंट टेंस। अब अगर हम ऑब्जेक्ट की जगह किसी पिक्चर को, किसी चित्र को उसके बारे में कुछ बात करें तो उसको चित्र वर्णन कहते हैं, ठीक है? तो बेसिकली आज मैंने आपको चित्र वर्णन के बारे में बताना है। जैसे हमने क्लास वन में कभी किसी कार का चित्र, कभी किसी जानवर का चित्र इसके बारे में लिखा था। अब हम थोड़े से बड़े हो गए हैं तो हमारे चित्र भी थोड़े से बड़े हो जाएँगे। जैसे ये है राइटिंग, क्रिएटिव राइटिंग है। तो मैं इसका रूल आपको समझाती हूँ। किसी भी प्राणी, वस्तु या स्थान का चित्र देखकर उसके बारे में कुछ वाक्य लिखे हैं। ये वाक्य आपस में जुड़े होने चाहिए, यानी उनकी कंटिन्यूटी होनी चाहिए। जैसे इस चित्र में देखो, मेरा कुत्ता टॉमी। आपने ये ध्यान रखना है कि प्रेजेंट टेंस में लिखें, उसमें है या है, ऐसी बात आनी चाहिए। अभी आपको चित्र दिख रहा है, अब ये देखो क्या लिखा है, यह टॉमी है। टॉमी बड़ा प्यारा कुत्ता है, इसका रंग भूरा है, ब्राउन है ना, तो ब्राउन को हिंदी में भूरा कहते हैं। इसके शरीर पर मुलायम बाल हैं, तो है या है का प्रयोग कर रहे हैं हम। टॉमी बिस्कुट और डबल रोटी खाता है, यानी बिस्किट्स और ब्रेड। मैं टॉमी के साथ खेलता हूं। तो पहले हमारे हाथ में ऑब्जेक्ट होता था, ऑब्जेक्ट के बारे में बोलते थे। अब हमारे सामने अगर कोई चित्र आ जाए और उस चित्र के बारे में आगे अगर हमें कुछ वाक्य लिखने हो तो उसे कहते हैं चित्र वर्णन। आपको एक और उदाहरण दूं। नेक्स्ट पेज पे जैसे दो और उदाहरण हैं, एग्जाम्पल्स हैं। यहां इस चित्र में साइकिल है। यहां पर देखो साइकिल के बारे में कुछ वाक्य लिखे हैं, हम उसमें कुछ और भी ऐड कर सकते हैं। यह मेरी साइकिल है, इसके तीन पहिए हैं, वन टू थ्री, ट्राइसिकल है ये। मेरी साइकिल का रंग लाल है। देखो जो चित्र में है हमें उससे हटकर बदल कर नहीं लिखना, इसी चित्र को एक्सप्लेन करना है। अगर साइकिल लाल है तो आप इसका रंग लाल ही लिखोगे। इसमें घंटी लगी हुई है, क्योंकि चित्र में घंटी दिखाई दे रही है तो हम लिख सकते हैं।
मैं तेज़ी से पैडल चलाता हूँ। मेरी छोटी बहन भी साइकिल पर सवारी करती है। आप चाहें तो इसमें कुछ और भी वाक्य ऐड कर सकते हैं। मैं रोज शाम को अपनी साइकिल लेकर बगीचे में जाता हूँ। वहाँ मेरे दादाजी बगीचे में बैठते हैं और मैं साइकिल चलाता हूँ। एक और एग्ज़ाम्पल देखते हैं। ये देखो, अगला चित्र है मेरा घर। यह मेरा घर है। मैं माँ, पिताजी और दीदी के साथ अपने घर में रहता हूँ। इसमें चार कमरे हैं। शो हो रहे हैं? वन टू थ्री फोर ये क्या है? विंडोज़ हैं, ये डोर हैं। तो अंदाजे से आप चार की जगह पाँच भी लिख सकते हो। घर के पीछे एक छोटा सा बगीचा है। ये गार्डन दिखाई दे रहा है ना घर के पास। मेरा घर साफ़ सुथरा रहता है। सब वाक्यों में है, हूँ, है। प्रेजेंट टेंस का प्रयोग किया गया है। ठीक है? तो अब मैं आपको जो चित्र देने जा रही हूँ, उस चित्र को आप ध्यान से देखेंगे, उसके बारे में कुछ वाक्य सोचेंगे और लिखेंगे। ठीक है? तो आपको समझ आ गई मेरी बात? Okay I will be sending you a picture आप हिंदी में प्रेजेंट टेंस में उस चित्र के बारे में कुछ वाक्य लिखेंगे। तब तक नमस्ते बाय।